आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हो कि सर finance में करियर कैसे बनाएं, मुझे बिल्कुल बेसिक से समझा दो, मेरे को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। और उसी पर्पस के लिए, उसी एक अच्छी शुरुआत के लिए हम आपके लिए लेके आए हैं ये पर्टिकुलर गाइडेंस सीरीज़, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा finance में करियर बनाने की सारी बारीकियां। इस पर्टिकुलर सेशन में हम समझेंगे कि क्यों finance में करियर बनाना है and what all are the options available in front of you अगर आपको finance में एक बहुत स्ट्रॉन्ग करियर बनाना है तो। बिना किसी देरी के फटाफट शुरू करते हैं। Hi, this is Parth Anwar, welcome to the Valuation School channel. हाँ जी, एक ही सपना देखा है, एक ही मन में आरज़ू है कि कैसे भी करके finance में करियर बन जाए, ठीक है, and that too in core finance. ठीक है, अब देखो यार, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो मैं बता देता हूँ, आप कुछ कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स में से होगे। इधर you are doing graduation, like plain graduation, इधर B Com, B B A, B A, something like that, और you are doing some professional courses, C A, A C C A, ठीक है, सी पी ए, और you are a C F A student, और you are already a working professional. ठीक है, इनके अलावा आपकी कोई और कैटेगरी नहीं हो सकती मोस्टली, अगर है तो यहाँ पर आपका काम नहीं है सर। ठीक है, अब समझना आप, अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल की कैटेगरी में आ रहे हो और आप ग्रेजुएशन की कैटेगरी में हो, फर्स्ट और लास्ट कैटेगरी में हो, मतलब दोनों एक्सट्रीम पे आप खड़े हो, तो आपको ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है और समझना बहुत ज़रूरी है that why, you know, it is very important for you to understand that, you know, why do you want to make a career in finance. देखो, अगर दो रीज़न हो सकते हैं, ठीक है, मतलब मोस्टली अगर finance में करियर बनाना है तो दो रीज़न हो सकते हैं। एक, देखा है, ठीक है, देखा है मतलब क्या देखा है, देखा है मतलब इधर इन्फ्लुएंस्ड बाय फ्रेंड्स और सीनियर्स, या मूवी वगैरह से इन्फ्लुएंस्ड हो, आपने ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा ज़्यादा देख लिया है, ऋतिक रोशन बनने की इच्छा मन में बार बार जग रही है, ठीक है, एक तो ये है। दूसरा है करना है, करना है का मतलब ये है भाई, एक तो जेन्युइनली इंटरेस्टेड हो, ठीक है, या तो ये रीज़न है, या फिर हैव ट्राइड एवरीथिंग एल्स, या फिर आप सब कुछ आपने पहले से ट्राई करा हुआ है and nothing else is working and finance is something which you want to try. ठीक है, अब देखना है एक बात इसमें, अगर आपका जेन्युइन इंटरेस्ट है कि नहीं मेरे को तो finance में करियर बनाना ही बनाना है, ठीक है, या फिर आपने बाकी सब ट्राई कर लिया है, ठीक है, एंड अब आपके पास कुछ और बचा नहीं है ट्राई करने के लिए और आपको finance ट्राई करना है, तो ही आप आगे बढ़िए। अगर आप सिर्फ इसलिए इन्फ्लुएंस्ड हो क्योंकि मेरे दोस्त ने कर लिया है, मेरे कलीग ने कर लिया है, मैंने देखा था उसको अठारह लाख का पैकेज लग गया, बीस लाख का पैकेज लग गया, don't do that please.
ठीक है, मेरा सिंसियर रिक्वेस्ट है, मत करो, बहुत पेनफुल जर्नी हो जाएगी आपके लिए। तो अगर आप ग्रेजुएट हो और वर्किंग प्रोफेशनल हो, ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी क्या आपके पास आपका वाई है, do you know exactly why do you want to pursue a career in finance and why not in some other field. ठीक है, now in case if you are a C F A, तब आपके पास तो कंपल्शन है, मतलब आपको तो अब finance में करियर बनाना ही बनाना है, आपके अलावा तो कोई और, मतलब आप finance के अलावा किसी और में करियर बना ही नहीं सकते। सी ए है, ए सी सी ए है, सी पी आई है, टैक्स में बना लेगा, ऑडिट में बना लेगा, अकाउंटिंग में बना लेगा, finance में बना लेगा, ठीक है। बट आपके पास as a C F A the only and only option you have is to make a career in finance. तो अपने पास कोई ऑप्शन नहीं है, अपने को तो finance में करियर बनाना ही है। जो लोग C A, A C C, C P A हैं, ठीक है, मैं उनको सिर्फ एक एडवाइस देना चाहूँगा, ready for a tough journey. ठीक है, ready for a tough journey. अब देखो यार क्या होता है finance में, जब भी आप करियर बनाने जाते हो ना, तो कुछ एक मिथ्स हैं जो आपके सामने आते हैं, ठीक है। जैसे कैसे, it is only for I I Ms या रैंकर, ठीक है, you need to be super intelligent to get into finance, ठीक है, you need to be from top schools, है ना, विथ टॉप एकेड्स, दोनों अलग अलग हैं, top academics and super intelligent होना, ये दोनों बहुत अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। जबकि ये कुछ भी सही नहीं है। Anyone, literally anyone can make a career in finance, ठीक है। Who is he? I am anyone. Are you getting my point? मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ बॉस, एक बात ध्यान रखना, अगर आपको ऐसा लगता है थोड़ा सा भी कि यार finance मेरे लिए नहीं है, ठीक है, देखो सब, सबसे पहला फिल्टर आपको ये लगाना है कि आपने देखा है, आपको करना है। अगर आपको करना है और उसके बाद आपको लगता है कि finance is not for me, ठीक है, I am telling one thing to you, आप सिर्फ इधर से गेम हारे हो, समझ रहे हो आप मेरी बात, आप सिर्फ यहाँ से गेम हारे हो। आप प्रॉपरली अच्छे से समझो, बैठो यार, अचीवेबल है, ठीक है, नथिंग इज़ अनअचीवेबल। अब सर मेरा ट्रेजेक्ट्री क्या होना चाहिए? देखो मैं आइडली क्या करूँगा ना, मैं फ्यूचर में जो सीरीज़ लेके आ रहा हूँ, जो वीडियोस लेके आ रहा हूँ, उसमें मैं ग्रेजुएशन के लिए अलग, ए सी सी के लिए अलग, मतलब ये प्रोफेशनल डिग्रीज के लिए अलग, सी एफ ए के लिए अलग और वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए अलग-अलग वीडियो बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि है ना एक वीडियो के अंदर बहुत क्लमजी क्लमजी हो जाता है, समझ रहे हो आप कि यार क्या करें कैसे करें। वो एक वीडियो के लिए नहीं, सबके लिए कस्टमाइज बनेगा, अलग-अलग प्लान बनेगा, सो that एटलीस्ट ये रहेगा कि यार आपको समझ में आए कि क्या कैसे करना है, ठीक है। नाउ एक चीज़ और ध्यान रखना, is C F A mandatory? क्या सी एफ ए करना मैंडेटरी है?
देखो यार, सिंपल सा लॉजिक है, अगर ये चीज़ का कमिटमेंट आपने दे दिया है कि आपको finance में ही करियर बनाना है, ठीक है, तो फिर क्यों नहीं, मतलब you know why not. कई लोग मेरे को ऐसा बोलते हैं, कई स्टूडेंट्स मिलते हैं, वो बोलते हैं कि सर सी एफ ए करना ज़रूरी है क्या, मतलब उसके बिना काम चल जाएगा क्या, ठीक है। माय माय क्वेश्चन इज कि काम चलाना क्यों है उसके बिना, ठीक है, मतलब वाई डू यू वांट कि तेरा उसके बिना काम चल जाए, तू ऐसा क्यों चाह रहा है, ठीक है। I know a gentleman who is at his forty and he is enrolled last week C F A program में। क्यों? आप मानोगे नहीं, मैं बताऊंगा, आप होश उड़ जाएंगे। असेट मैनेजमेंट इंडस्ट्री में है, उसने बोला Parth I am handling eleven thousand crore rupees का corpus asset under management, A U M है मेरे पास, but I am not getting promoted. Why? Just because I am not a C F A, right. So don't consider कि यार ऐसी सिचुएशन आपके साथ लाइफ में आए, ठीक है, प्लीज़ वो चीज़ मत कीजिए। अगर आपको करना है, ठीक है, तो start as early as possible. I can understand कि सी एफ ए के अंदर थोड़ा सा पैसे की इशू आ जाती है, ठीक है, तो फिर अगर वो कुछ ऐसा इशू है तो अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप, आपको ट्राई तो लेना पड़ेगा। देखो, आप जब तक आपको ऐसा लग रहा है कि मैं मुझे नहीं मिलती स्कॉलरशिप, अरे तूने अप्लाई कितनी बार करा भाई? सर मैंने चार बार अप्लाई कर दिया, नहीं मिलती मेरे को स्कॉलरशिप, तो कोई बात नहीं, पांचवी बार और कर दे, कौन से पैसे लग रहे हैं अपने। समझ रही हो मेरी बात? ये है ना no risk hundred percent reward की बेट है, ये अपने को लेनी ही लेनी है, कुछ भी हो जाए, ठीक है। Sir what all are the skills, एक जो बेसिक स्किल्स है जो मेरे को मिनिमम चाहिए ही चाहिए, ठीक है, वो क्या है वो समझना। सबसे पहले बेसिक आप समझ लो एक financial modelling, ठीक है। तो ये financial modelling जो है it is available completely in our playlist. आप अपनी प्लेलिस्ट the valuation school की जो learn financial modelling step by step playlist है, आप उसमें जाके पूरा का पूरा financial modelling समझ सकते हो खुद से, ठीक है। इसके बाद valuation, valuation में जो बेसिक valuation है, ठीक है, financial modelling भी बेसिक है, ये हमारे प्लेलिस्ट में ही कवर है। अगर आपको एडवांस समझना है तो I would not suggest you something like that, but मेरा ये निवेदन है पहले आप है ना ये वाला कवर अप करो, मतलब जो अपनी प्लेलिस्ट है ना पूरी की पूरी learn financial modelling step by step की, वो पूरी playlist from first video to last video cover up करो and check whether you are compatible और not. Are you compatible, मतलब आर यू कॉम्पिटेबल यानी आपको क्या मज़ा आ रहा है। ये जो प्लेलिस्ट है it is close to around twenty five to thirty hours, क्या आप ये प्लेलिस्ट देख पा रहे हो पूरी, आपको मज़ा आ रहा है, आपको सीखने मिल रहा है, क्या आपको क्यूरोसिटी अंदर से जाग रही है, तभी आप finance कर पाओगे, नहीं तो आप नहीं कर पाओगे। जब आपको लगता है कि हाँ मुझे क्यूरोसिटी आ रही है, ठीक है, the purpose of you know making this channel the Valuation School YouTube channel is to democratize the skill based finance education.
ठीक है, पहले स्टूडेंट डरता था कि सर ये फाइनेंशियल मॉडल मैं कैसे बनाऊंगा, ठीक है, it is next to impossible for me to prepare the model. आज क्या हो रहा है, स्टूडेंट्स अपने आप यूट्यूब से सीख के फाइनेंशियल मॉडल्स पोस्ट कर रहे हैं लिंक्डइन के ऊपर, right. They feel that sense of accomplishment, ठीक है। तो आप वो चीज़ देखो कि आपकी कंपैटिबिलिटी बन रही है कि नहीं बन रही है। Once you are done that, ठीक है, एंड आपको लग रहा है कि now, now is the chance for the next phase, ठीक है, अब मेरे को नेक्स्ट फेज में जाना है, तो अब आप जो आपका नॉलेज है ना वो बेसिक से आप सीधा उसको बढ़ा के अब एडवांस लेवल पे लेके जाओ, ठीक है, अब एडवांस लेवल पे लेके जाओ। ये तो बेसिक आपकी कुछ स्किल सेट हैं जो आपको रिक्वायरमेंट है। एडवांस लेवल पे अपने पास कोर्सेज हैं, नीचे लिंक दे रखी है, आप देख लेना। I just don't want to promote it a lot, ठीक है। तो ये तो बेसिक चीज़ें हैं जो अपने को सीखनी सीखनी है। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा आ, मुझे थोड़ा सा मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करना है, ठीक है, मुझे थोड़ा सा मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करना है because it is required. At the end of the day you need to understand, आपको पीपल मैनेजमेंट करना है, you need to interact with people, you need to you know, उनके साथ आपको काम करना है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी communication, I am not saying कि फ्लॉलेस होनी चाहिए कि आप अंग्रेज़ को पीछे छोड़ दो कम्युनिकेट करने में, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, बट इतनी होनी चाहिए कि you should communicate you know your thoughts in the minimum possible manner and in the crisp English, ठीक है, सिंपल एंड क्रिस्प इंग्लिश। तो यहाँ पर आपसे एक्सपेक्टेशन है ही नहीं कि आप वोकेबलरी सीखो या कोई कैट लेवल की तैयारी करो, बेसिक कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, ठीक है। You should be, you know, you should be aware about general stuff. अब जनरल स्टफ के अंदर क्या क्या चीज़ें आ गई सर, ये एक बार मेरे को बता दो कि जनरल स्टफ क्या होता है, ठीक है। तो जनरल स्टफ के अंदर आ गया डे टू डे finance, ठीक है। डे टू डे finance के अंदर सर क्या क्या आ गया, कॉर्पोरेट न्यूज़, जो कंपनीज की न्यूज़ है, ठीक है, इकोनॉमी की न्यूज़ और मार्केट्स की न्यूज़, ठीक है। सर मुझे ये न्यूज़ कहाँ से पढ़नी है, मुझे ये न्यूज़ कहाँ से पढ़नी है, मैं कैसे इसको तैयारी करूँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं उसके लिए एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो लेके आ रहा हूँ, ठीक है, वो इसी सीरीज़ का पार्ट है। हो सकता है हम लोग, you know, अगले दो या तीन हफ्ते के अंदर फटाफट फटाफट वीडियो डाल के ख़त्म करें, then will move on to our L B O series. Meanwhile उसकी तैयारी बहुत ज़ोर शोर से चल रही है, ठीक है। तो आपको ये सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि, you know, आपको एक सेल्फ अवेयरनेस चाहिए, ठीक है। यार एक बात ध्यान रखना, we will always work on three step model. First is identification of key skills. ये मेरा थ्री स्टेप मॉडल है, मैं इसी के ऊपर लेता हूँ और इसी के ऊपर ही मैं फॉलो करता हूँ। Whether you are my paid student और you are the YouTube student, doesn't matter, ठीक है। पेडोलॉजी बिल्कुल सेम है, पढ़ाने का तरीका, delivery of content is based on this ideology, ठीक है। First is identification of the key skills and learn skills practically, ठीक है, and third is and build something, build something out of it, ठीक है। Third is show it to relevant people what you have built, ठीक है। अपना पूरा का पूरा फोकस ये तीन प्रिंसिपल्स के आसपास रहेगा। अगर आपने अभी करियर की शुरुआत करी है, you are just a fresh graduate, आप अभी यार रिसेंटली फ़ोन आया था, you won't believe there was a student who message me on LinkedIn, sir मैं क्लास नाइन्थ में हूँ, अभी नाइन्थ का एग्जाम दिया, मैं financial modelling सीख रहा हूँ। मैं बोला भाई पहले बड़ा तो हो जा, समझ रहे हो आप, अभी तो नाइन्थ में ही है। बोला सर मेरे को इन्वेस्टमेंट बैंकर बनना है। मैं नहीं पहले बड़ा हो उसके बाद समझेंगे क्या करना है, पहले इलेवन ट्वेल्थ में आ, ज़िंदगी जी, समझ कैसी होती है ज़िंदगी, उसके बाद डिसाइड करना क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। नाउ अगर आप ग्रेजुएट हैं, आपने अपने करियर की स्टार्ट करी है, अगर आप प्रोफेशनल किसी प्रोफेशनल कोर्स के स्टूडेंट हैं, अगर आप सी एफ ए के किसी भी लेवल के स्टूडेंट हैं, या फिर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं और आपने ये सोचा है कि नहीं मुझे finance में अपना करियर बनाना है, करियर स्विच करना है, ठीक है, तो ये सीरीज़ पूरी आपके लिए डेडिकेटेड है। आप मुझे बताओ एग्जैक्टली आपको क्या परेशानियाँ हो रही हैं finance में करियर बनाने को लेके, नीचे कमेंट करो and I will definitely create video for you in this series. ये सीरीज़ भी मैं कभी एंड नहीं करूँगा, जैसे financial modelling सीरीज़ मैं पूरी लेके आया डेडिकेटेडली, आप ज़रूर चेक करना उसको। एंड उसके अलावा we are coming up with L B O series also, ठीक है, उसमें टाइम लगता है, रिस्ट्रक्चरिंग वगैरह में चीज़ों में टाइम लगता है, तो बीच में मैं ये गाइडेंस सीरीज़ लेके आया हूँ आप सब लोगों के लिए एंड आई होप आपको मज़ा आया होगा। So this is Parth Verma signing off, bye bye. इंतज़ार करो, अगला सेशन और धमाकेदार होगा।